खीर खाना अगर आपको पसंद है तो चलिए बहुत आसान वाला इसको तैयार करते हैं और बहुत ही कम चीज़ों से ये तैयार हो जाएगा। हमने इसमें ड्राई फ्रूट नहीं डाले हैं। अगर आप लोगों को ड्राई फ्रूट जितना पसंद है उतना आप डाल सकते हैं। हमारे घर में खीर में ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है बच्चों को। तो चलिए इसको बनाते हैं। ये हमारे पास ये नया चावल है, ये कच्चा चावल है और ये बिल्कुल नया है। जब भी खीर बनाएँ तो हम लोग नए चावल से बनाएँगे, उसका टेस्ट ही बिल्कुल अलग होगा और लुक भी बिल्कुल अलग होगा। ये हमारा एक कप चावल है, ये देखिए, इसको हमने दो से तीन पानी से धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया है। ये देखिए, हमारा आधा घंटा हो चुका है। अब इस पानी को हम लोग हटा लेंगे और इसको हाथ से मसल देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसको चूरा बना लेंगे, नहीं तो हमारा चावल साबुत रहेगा इसमें। ये हमने चूरा इसका बना लिया। हमारा ये दो किलो दूध है, दो किलो दूध में ये इतना चावल हम लोग डालेंगे। आप चाहे कम भी बना सकते हैं, अगर कम बनाना हो तो एक किलो में आधा कप ये चावल डालेंगे। ये देखिए, हमने लो फ्लेम पर इसको इस तरीके से बस चलाते रहना है और हमारा कोई काम नहीं है। ये देखिए, हमारा ये गाढ़ा हो गया। तो उसी कप से एक कप हम लोग चीनी डाल देंगे, मिक्स करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल हमने लो रखा है और बस हमने इसको चलाना बंद नहीं किया है, चलाते रहें, नहीं तो ये कच्चा चावल है और ये नया चावल है, बिल्कुल हमारा फ्राई पैन में ये चिपक जाएगा, फिर हमारी स्मेल जली जली सी आने लगेगी। तो हमारा बस यही काम है, चलाते रहना। ये देखिए, ऐसी शक्ल हुई है इसकी। अब जो है कोई भारी सा चम्मच लेके इस तरीके से उसको और भी मैश कर देंगे हम लोग। ये देखिए, हमारा तैयार है। ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं।